और मेरे तगड़े भी बॉक्स दोस्तों क्या दे तुम्हारे मास भी बॉक्सिंग कर रहे हो ना तो आज साउंड जो तुम सीखने वाले उसे कहते हैं तब पॉलिफोनिक साउंड जो कि साउंड कुछ ऐसा करने के लिए अब तुम्हें अपने वॉइस को हाइप ले जाना पड़ेगा यहां करना है हवाको बहार की तरफ ब्लॉव मतला हवा पाहर छोड़नी है मुझी इसमें लंक्स का यूज होगा ऐसे पूरा ऐसे हवा को बाहर की तरफ होड़ो देखा इन नॉर्मल वाइसमें नहीं कर रहा है से हाँ पीछ पे हाँ अब बढ़ते हैं तीसे स्टेप की और अब तीसे स्टेप में क्याकर नहीं जो तुमा में कर देता हूं मैं वोइस को कट तो यह बन जाएगा ऐसे वह सब हवा बच गई है वोइस आ रही होगी बहुती हल्की ना के बरावन तो बहुती हल्की वोइस चलेगा ठीक है फाइनल और चौथा स्टेप है वो है इसमें तुम्हें क्या करना है यह यहां तक ठीक है सीखे स्टैप था यह अब चौत है स्टैप में तुम्हे अपना जो नॉर्मल वॉइस सीटाइब करना भटी हल्का सा इससे होगा क्या हमें अपना हल्का सा नॉर्मल व dengan कर तो एक बीच मैं हलका सा एड़ कर रहा हूं हाई पीच वाली है तो ठीक है यही था चौथा स्ट्रेप जो मैंने चारो स्ट्रेप बताएं उसको आराम राम से देखो ठीक है तो यह था पॉलिफॉनिक साउंड और हाँ एक चीज इसमें पॉलिफॉनिक साउंड की तुम प्रैक्टिस करते ह है यह साउंड आज है उसके बाद जो हम साउंड करते हैं तो इसमें एर का बहुत होता है आउटवर एर तो जिसके वज़े से तुम्हें हलका सा डिजी सा फील हो सकता है मतला हलका सा तुम्हें थोड़ा से थोड़ा सा चक्कार आ सकता है बिना कोई भी सस्ते नशे करें ठी और एक थम्स अब भी ताकि इस चैनल को थोड़ा बूस्ट मिले और इस वीडियो को भी बूस्ट मिले और जो भी लोग पॉलिफानिक सांड चाहते हैं उन्हें पर यह वीडियो रेकमेंड हो उन्हें पहुंच जाए ठीक है don't forget to leave a like so that's it for the tutorial चलता हो मैं मिलूँगा एक और tutorial के साथ this is musical mouth